हेलो गाइस तो आज बना रही हैं बथुए और ब्रेड की बहुत ही टेस्टी सी रेसिपी। तो इसके लिए मैंने लिया है करीब ढाई सौ से तीन सौ ग्राम बथुआ है और बिल्कुल कच्चा कच्चा बथुआ है। हम इसे रफली काट लेते हैं। काटना कोई ज़रूरी नहीं है, पर मैं इसे रफली काट लेती हूँ। इस तरह से मैंने रफली से काट लिया है मोटा मोटा तो करीब ये तीन सौ ग्राम बथुआ है। और ये रेसिपी एक बार बना के ट्राई करके ज़रूर देखना। और अब इसके अंदर डाल देते हैं करीब एक कप पानी। तो देखिए मैंने कप से ही पानी लिया है, जो चाय वाला कप होता है। और बथुए को मैंने उबाल लिया है, यानी बॉईल कर लिया है करीब पाँच से छः मिनट के लिए। और उबाल के ठंडा करके मैंने इसे पीस लिया है, इसे साइड में रख देते हैं। और अब ले लेती हूँ एक बाउल, उसके अंदर डाला मैंने एक कटोरी बेसन, गरम मसाला है ये एक चम्मच, स्वाद अनुसार नमक, एक चम्मच धनिया पाउडर और करीब एक चम्मच लाल मिर्ची पाउडर लिया है। आप मसाला कम या ज़्यादा कर सकते हैं, ज़्यादा तीखा खाना हो तो लाल मिर्ची थोड़ी सी अधिक ले सकते हैं, अगर कम खाना है तो कम ले सकते हैं। बथुआ डाल दिया है मैंने, इसे मिक्स कर दिया है और उस बाउल में थोड़ा पानी डाल के इसे भी मिक्स कर दिया है। अब इसे इस तरह से मिक्स कर लेते हैं और थोड़ा थोड़ा करके पानी डाल देते हैं। यानी जिस कटोरी में मैंने बथुआ लिया हुआ एक कटोरी पानी इसमें लग जाएगा, लेकिन हम पानी थोड़ा थोड़ा करके डालेंगे। कई बार बथुआ जो पत, थोड़ा सा अगर बथुए के अंदर पानी होता है तो, तो पानी कम लगता है, इसीलिए थोड़ा थोड़ा करके पानी डाल देते हैं। मैं आपको दिखा दूँगी कि इस तरह का हमें पेस्ट रखना है। तो इसे अच्छे से मिक्स कर देते हैं इस तरह से। ये देखिए इस तरह का पेस्ट होना चाहिए ये। और अब इसे ढक के साइड में रख देते हैं। अब ले लेती हूँ आलू। आलू को मैंने ना उबाला नहीं है, मैंने इसे हरे में या तंदूर में दबा के फिर पकाया है, यानी कि तो आप देख सकते हैं इस तरह से पकाया है। हम उबालते हैं तो आलू आ, आप आलू को बॉईल भी कर सकते हो, अगर आपको बॉईल करना है तो बॉईल कर सकते हो। हमें आलू को पकाना है और इसे छील के मैंने मैश कर लिया है। ये मैंने लहसुन लिया है, जो हरा लहसुन होता है उसके हरे पत्ते लिए हैं, प्याज ली है और दो प्याज लिए हैं मीडियम साइज़ के और दो मैंने मीडियम साइज़ की हरी मिर्च ली हैं। अब मैंने आधा चम्मच गरम मसाला, एक चम्मच नमक, एक चम्मच धनिया पाउडर और एक चम्मच से थोड़ा सा कम लाल मिर्ची पाउडर, इसे मिक्स कर लेते हैं। अगर आप तीखा आप बच्चे खा रहे हैं तो आप हरी मिर्च को स्किप कर सकते हो। तो मैंने इसमें हरी मिर्च डाली है, करीब दो हरी मिर्च डाली हैं। इसे मिक्स कर लिया है मैंने, हाथ से इसे अच्छे से मिक्स कर लिया है। इसमें लम्स वगैरह नहीं रहने चाहिए, इस तरह से मिक्स कर लेते हैं। तो ये इसे भी हम साइड में रख देते हैं। अब मैंने एक प्लेट ले ली है और मैंने ये वाले ब्रेड लिए हैं और अभी इसने निकाल लिया है इस तरह से। और इन्हें हम कट कर लेते हैं। देखिए इनमें ये इस तरह से छेद है, फिर कट कर लेते हैं। चलो इनके हम बाद में बनाएंगे, पहले हम साबुत वाले ब्रेड हैं इनको कट कर लेते हैं इस तरह से बीच में। आप चाहें तो किनारे भी कट कर सकते हैं। मैंने इस तरह से इसे कट कर लिया है, बहुत ही ईजी कट हो जाएंगे इस तरह से। ये देखिए अब साइड में रख देते हैं। अब आलू वाला डो ले लेते हैं हम इस तरह से, और इस तरह से ब्रेड में लगा लेते हैं आलू के डो को, और दूसरे ब्रेड को लगा के इस तरह से प्रेस कर देते हैं। ये रख दिया है मैंने। इसी तरह से हम सभी ब्रेड में डो को लगा लेते हैं और इस तरह से प्रेस करके रख देते हैं। इसे हमें पकाते समय काम करने में आसानी रहेगी, हमें बार-बार इस तरह से डो नहीं भरने पड़ेंगे। तो सभी ब्रेडों में मैं पहले डो अच्छे से लगा लेती हूँ। और देखिए आलू बिल्कुल सूखे सूखे लग रहे हैं, क्योंकि जो हारे या चूल्हे में हम राख के अंदर दबा के अगर आलू को पकाते हैं, भूबल में दबा के पकाते हैं, तो आलू इसी तरह के सूखे सूखे होते हैं। तो ये देखिए डो है, इसमें इस तरह से ले हम डिप कर लेते हैं और इस तरह से ये देखिए आप इस तरह से बथुए और ब्रेड का नाश्ता बना के बच्चों को खिलाइए। ये हेल्दी भी है और टेस्टी भी है। सभी बच्चे बहुत ही ज़्यादा खुश होकर खाएंगे, सभी को बहुत ज़्यादा पसंद आएंगे। एक बार यह रेसिपी बना के ट्राई करके ज़रूर देखना और कमेंट बॉक्स में आप बताना ज़रूर कि आप ये रेसिपी कब बना रहे हो। तो इसे इस तरह से पलट के हम सेक लेते हैं। ये देखिए थोड़ा कच्चा था, मैंने उसे पलट दिया, लेकिन थोड़ा सा अगर पक जाए ना थोड़ा तभी इसे पलटना चाहिए, वरना टूटने का डर रहता है इस तरह से। तो ये देखिए अभी ये थोड़ा सा अभी इसी साइड से सिका नहीं है और ये भी नहीं सिका है, इसे थोड़ी देर के लिए पकने देते हैं। तो इस तरह से देखिए अब इसका जो एक्स्ट्रा तेल है इसे दबा के इस तरह से निकाल लेते हैं। ब्रेड पकौड़ों में इस तरह से तेल हो जाता है, तो इसे इस तरह से दबा के प्रेस करके अच्छे से निकाल लेते हैं। अब ये सिक लेता है तब तक, और बाकी के पकौड़े भी हम डाल देते हैं। तो ये देखिए मैं कट करके दिखा देती हूँ। देखिए कितना अच्छे बन के तैयार हुए हैं। तो ये देखिए, और इसे हम हरी चटनी के साथ या लाल टमाटो सॉस के साथ खा सकते हैं। और फिर मिलेंगे किसी नेक्स्ट वीडियो में किसी न्यू रेसिपी के साथ। तब तक के लिए बाय बाय।